आम आदमी पार्टी के Lucknow कार्यालय में ताला। जी हां, सवाल यही है कि आखिर क्यों आम आदमी पार्टी का Lucknow कार्यालय बंद हो गया? तो जवाब यह है कि सांसद संजय सिंह कर रहे थे धोखाधड़ी। कार्यालय के नाम पर सांसद संजय सिंह के झूठ का हो गया है पर्दाफाश। गोमती नगर से राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने राकेश सिंह के नाम पर रहने के लिए मकान लिया था और फिर उसके बाद वहां पार्टी का दफ्तर चलाने लगे थे। और जब मकान मालिक ने मकान पर ताला जड़ दिया तो Lucknow पुलिस पर मकान यानी कि कार्यालय पर ताला जड़ने का आरोप लगा दिया, जबकि असल में ताला मकान मालिक ने जड़ा था, क्योंकि एग्रीमेंट खत्म हो गया था और एग्रीमेंट खत्म होने के बाद भी संजय सिंह मकान खाली नहीं कर रहे थे, तो मकान मालकिन ने मकान पर ताला जड़ दिया। मकान मालकिन को शक है कि संजय सिंह उनकी प्रॉपर्टी को कब्जाना चाहते हैं। मकान मालकिन मीरा के मुताबिक, मेरे ऊपर पुलिस का कोई दबाव नहीं है, संजय सिंह तो लगातार झूठ बोल रहे हैं। उन्होंने झूठ बोलकर राकेश सिंह के नाम पर मकान लिया और कार्यालय खोल दिया। मकान मालकिन का साफ कहना है कि हम पार्टी चलाने के लिए मकान नहीं देंगे, रेंट एग्रीमेंट खत्म होने के बाद भी मकान खाली नहीं कर रहे हैं। इतने बड़े नेता होकर भी लगता है कि मकान को कब्जाना चाहते हैं। वहीं आप सांसद चोरी के बाद सीना जोरी करते हुए नजर आ रहे हैं। जब मकान मालकिन के बयान की वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो योगी की पुलिस की कार्यशैली पर ही सवाल खड़े करने लगे। ट्वीट किया, कार्यालय के मकान मालकिन से बयान दिलाया गया है, पुलिस कैसे काम करती है पूरा देश जानता है। यूपी पुलिस बताए कल वैभव के घर पुलिस क्यों गई थी, कार्यालय का पता क्यों पूछा गया था, सुबह से कार्यालय के बाहर पुलिस का जमावड़ा क्यों था, पहले उसी ऑफिस में कई प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो आज क्या हुआ। वहीं कार्यालय पर ताला लगने के बाद से संजय सिंह लगातार प्रदेश की पार्टी को बदनाम कर रहे हैं। योगी आदित्यनाथ सरकार पर कार्यालय में जबरन ताला जड़ने का आरोप लगा रहे हैं। योगी सरकार को चेतावनी दे चुके हैं कि वो जन विरोधी दल नीतियों को बेनकाब करते रहेंगे, चाहे सरकार उन्हें गिरफ्तार कर ले। गोमती नगर में रविवार को पार्टी कार्यालय न खुलने की वजह से सांसद संजय सिंह ने सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी सूर्य प्रताप सिंह के आवास से मीडिया को संबोधित किया। कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हमारी पार्टी का कार्यालय तो बंद करा दिया, लेकिन अन्याय के खिलाफ आवाज उठाने से रोक नहीं पाएंगे। सरकार कायराना हरकत ना करे, फर्जी तरीके से जिलों में मुकदमे दर्ज कराकर आवाज दबाने की कोशिश ना करे। मैं Lucknow में ही हूं, मैं जुल्मी और अत्याचारी हूं तो गिरफ्तार कर जेल दे। मेरे खिलाफ 5 से 6 जिलों में मुकदमा कराने वाले योगी आदित्यनाथ सभी 75 जिलों के हर थाना में केस दर्ज करा दें, मगर हम सच बोलते रहेंगे।
आपको बता दें, संजय सिंह के खिलाफ Lucknow में भी केस दर्ज किया गया है। महानगर निवासी अधिवक्ता अविनाश त्रिपाठी ने शनिवार रात इस सिलसिले में हजरतगंज कोतवाली में तहरीर दी थी, जिस पर आज केस दर्ज किया गया है। हजरतगंज कोतवाली में राज्यसभा सांसद संजय सिंह के खिलाफ सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने और आपत्तिजनक टिप्पणी की मुकदमा धाराओं में केस दर्ज किया गया है। अब देखते हैं कि इस मामले में आगे चलकर क्या होता है और अब पार्टी का कार्यालय दूसरी कौन सी जगह खोला जाता है।